हेलो दोस्तों टेंडर उसमें आप लोग का स्वागत है और आज दोस्तों मैंने आप लोगों के लिए एक बहुत ही कमाल का पोर्टिबल हाड ड्राइफ यहाँ पर लेके आ चुका हूँ जहां पर दोस्तों अगर आप विंडोस मैक यूज करते और आपको चिंता है आपके ल बैकप कर सकते हैं वैसे यहाँ पर इनकी जो प्राइस है वो डिपेंड करती है 4TB वाला भी है आपको 12,000 में मिलेगा और मेरे पास जो है वो 5TB वाला है जो आपको कुछ 16,000 के असपास मिलता है और इसका जो नामें वो है बैकप प्लस पोर्टिबल उसके अलावा दोस्त तो पता ही होगी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना ही सबसे बड़ा शर्त है वीडियो को लाइक और शेर करना और इस वीडियो की निचे सिर्फ इससे रिगारिंग आपको इएक कमेंड यहाँ पर कर सकते हैं दो वीनस को मैं सेलेक्क करूँगा कुछ दिनों म आपको एक Red Color में मिलता है जो बहुत ही Cool लगता है वो आपको दोनों में इस वीडियो में बता दूँगा और यहाँ पर आप देखेंगे नीचे की तरफ लिखा यहाँ पर Windows और Mac दोनों से compatible है जिसकी में आपसे बताया था और पीछी की तरफ भी कुछ additional information आपको दी गई है और Adobe का भी आपको कुछ Creative Cloud का दो भाहिने का प्लान यहाँ पर मिल जाता है तो अच्छी बात है और यहाँ पर आप देखेंगे यह हमारा Hard Drive जो कुछ इस तरह की का है और इसको भी यहाँ से इसके बाहर निकाल देते है तो यहाँ पर हमने इसको बाहर निकाल दिया और आप जो ब्लू कलर मिलता है वो भी अगर आप देखते तो उसमें भी आपको कुछ इस तरह की की डिजाइन मिलती है आप देखेंगे सीगेट का यहाँ पर ब्रैंडिंग दी गई है आपको यहाँ पर इंडिकेटर मिलता है फ्लैश होता है जो आपको पता चलेगा connect हुआ है और करें मैं आपको यहाँ पर अभी बता देता हूँ तो यहाँ पर दोस्तों मैंने hard drive को successfully अपने laptop में connect कर दिया और आप देखेंगे यहाँ पर backup प्लस जो लिख क्या गया एक separate drive बन गयी है और यहाँ पर double click करते है तो आप देखेंगे इसमें आपको और information मिल जाती है इससे य यहाँ पर मैंने इस app को open करके रखा हूँ तो आपको मैं बता देता हूँ वैसे यह app आपको सारे information देगा आप इसमें बहुत कुछ आ के कर सकते हैं तो यह देखेंगे जैसी आप इस app को open करेंगे यह आपके hard drive को यहाँ पर detect कर लेता है तो उपर अगर आप में इस पर click कर करता हूँ तो एक और एडिश्टिल फोल्डर यहाँ पर open हो जाता है जो बहुत है यह consequence फाइल्स आपको backup करनी है आप यहाँ पर आके select कर सकते है इसके लावा अगर में next करता हूँ तो आप देखेंगे यह आपको बता देता है कि backup करने के बाद कितना space free होगा आपके hard drive मे वो आपको यहाँ पर information जो बहुत दे रहा है तो कुछ इस तरीकी की चीज़ आपको यहाँ पर पता चल जाती है और फिर अगर में next करता हूँ तो एक और चीज़ आपको मिल जाती है कि आप यहाँ पर decide कर सकते है कि आपको weekly, daily, monthly, कप-कप आपको यहाँ पर बैक अप करना तो कुछ इस तरीकी की चीज़े आपको यहाँ पर इसमें मिल जाती है तो यह सारे features आपको यहाँ पर दोस्तों मिल जाते है इसके portable hard drive में dedicated software मिलता है warranty वेगर सब आप यहाँ पर register करके claim कर सकते है और यहाँ पर कुछ इस तरीकी की आप secret case वाले hard drive का फाइदा उठा सकते है